जय हिंद स्टूडेंट्स। जब भी कभी इंडियन आर्म्ड फोर्सेस की बात की जाती है तो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के साथ एक और चीज समझ आती है कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस जो है, चाहे इंडियन आर्मी हो, indian navy हो या फिर इंडियन एयरफोर्स ही क्यों ना हो, ये तीनों ही जो फोर्सेस हैं along with the Indian Coast Guard and the supporting paramilitary forces, they are not just security forces. These security forces of India are also moral forces. तो भारत में आप ये देख सकते हैं कि भारत की सेनाएं जो हैं वो मॉरली बहुत रिच हैं और यही एक कारण है कि वो अपनी जिम्मेदारियों को ये ध्यान में ना रखते हुए कि किनकी सुरक्षा में आ रही हैं आगे, ये अपना काम दृढ़ निश्चय से करते हैं। और इसी एक परिपक्व व्यक्तित्व का उदाहरण दिया गया जब रिसेंटली indian navy ने 23 पाकिस्तानी नागरिकों को सुरक्षित बचाया पायरेट से। तो यहां पर आप ये देख सकते हैं कि indian navy ने अपने ट्विटर हैंडल के हवाले से ये न्यूज जारी करी कि एक फिशिंग वेसल अल कंबार जो है उसे 29 मार्च को यहां पर उसके उसके रेस्क्यू में एक ऑपरेशन indian navy के द्वारा कंडक्ट किया गया और यहां पर दो Indian naval ships INS Sumedha और आईएनएस त्रिशूल ने पार्टिसिपेट किया और 12-13 घंटे के बहुत ही इंटेंसिव रेस्क्यू ऑपरेशन में जो हाईजैकर्स थे उन्हें सरेंडर करा दिया और जितने भी वहां पर सिविलियंस थे, जो 23 पाकिस्तानी नेशनल्स थे, उन्हें सेफली रेस्क्यू कर लिया गया। और यहां पर आप ये देख सकते हैं कि अब उन सभी पायरेट्स को इंडिया लाया जा रहा है for all the legal formalities. Okay, अब यहां पर अगर हम लोग बात करें, so the news was Indian Navy rescued hijacked Iranian vessel fishing vessel Al Khambar and its 23 Pakistani crew. Okay, तो ये अरेबियन सी में एक काफी बड़ा ऑपरेशन किया गया और यहां पर आप ये देख सकते हैं कि इंडिया की अगर पोजीशन को देखें, ओके, और कहां पर ऑपरेशन किया गया, तो भारत ने की जो navy है उसने ये ऑपरेशन यमन के काफी नजदीक जाकर सोकोत्रा आइलैंड्स जो है वहां पर यह ऑपरेशन किया गया था। ठीक, अब यहां पर यह ऑपरेशन आखिर था क्या? सो indian navy को एक इंफॉर्मेशन मिली थी कि Iranian fishing vessel Al Kambar 786 जो है वो which was at approximately 90 nautical miles south west of Socotra in Yemen on March 28। तो न्यूज मिली थी कि उसे हाईजैक कर लिया गया है। इसके बाद दो इंडियन नेवल शिप्स, जैसा मैंने आपको अभी बताया आईएनएस सुमेधा ने यहां पर जो फिशिंग वेसल था यहां पर एफवी अल खंबार, उसे इंटरसेप्ट किया और यहां पर इंटरसेप्ट करने के बाद जो एक हमारा गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट है आईएनएस त्रिशूल, उसने भी यहां पर सपोर्ट किया। Clear? So mission deployed in Arabian Sea for maritime security operations were diverted to intercept the hijacked fishing vessel, reported to have been boarded by nine armed pirates. Okay. The hijacked ship was intercepted by INS Sumedha during the early hours of Friday and was joined subsequently by, by INS Trishul. Clear? तो early hours of 29th March यहां पर ये ऑपरेशन जो था वो कंडक्ट किया गया and it was subsequently joined by the guided missile frigate INS Trishul. Operation में हुआ क्या, after more than 12 hours of intense coercive tactical measures as per the standard operating procedure, okay, the pirates on board the hijacked fishing vessel were forced to surrender, okay, and the crew comprising 23 Pakistani nationals have been safely rescued. Clear? तो indian navy की जो स्पेशलिस्ट टीम्स थी उन्होंने इस प्रोसेस को अंडरटेक किया। वहां पर आप ये देख सकते हैं कि थरो सैनिटाइजेशन और सी वर्दीनेस जो थी वो चेक्स की गई और उसके बाद यहां पर जो फिशिंग वेसल था उसे सेफ एरिया में एस्कॉर्ट कर दिया गया था and then they were also further allowed to resume their normal fishing activities. Okay, तो यहां पर आप ये देख सकते हैं कि ये जो इनपुट्स indian navy को मिले थे पोटेंसी पायरेसी के, ओके, और ये Iranian Fishing Vessel जो था, ठीक है, ये Uh, कभी ना कहीं ना कहीं इनपुट्स तो 28 मार्च मार्च की लेट इवनिंग से ही आने लगे थे, okay, and it was far off, okay, approx 90 nautical miles of Socotra island, south west of Socotra islands, okay. और यहां पर uh, जो यहां पर नॉर्मल पेट्रोलिंग के लिए जो indian navy के शिप्स थे, they were the ones who responded at the earliest, okay. The crew comprising of 23 nationals have been rescued. These nationals were given a thorough medical checkup prior to cleaning the boat to continue with her fishing activities. Clear? तो यहां पर ऐसा नहीं था कि फॉरेन नेशनल्स को सिर्फ रेस्क्यू करा के छोड़ दिया हो, indian navy ने प्रॉपर मेडिकल चेकअप दिया और जो उनकी रिक्वायरमेंट्स थी उन्हें फुलफिल किया। Then the entire fishing vessel was sanitized. Sanitization का मतलब है कि वहां पर चेक किया गया, एक एक कोने में ये चेक किया गया कि कहीं कोई पायरेट या कोई आ, जो इंसर्जेंट है वो छिपा हुआ तो नहीं है। And then only these fishing vessel, the crew members, they were allowed to resume their activities. Okay, तो ये काफी बड़ा यहां पर जो ऑपरेशन था वो कंडक्ट किया गया। बहुत लंबा एक ऑपरेशन चला और यहां पर आप देख सकते हैं कि सिर्फ ऐसा नहीं था कि दो इंडियन नेवल शिप्स जो थे वही इंक्लूड किए गए, उसके अलावा भी जो वहां पर सेकेंडरी फोर्सेस थी उन्हें तैयार रखा गया था कि किसी भी इमरजेंसी की सिचुएशन में उन्हें उनकी भी अगर जरूरत पड़ती है तो वो भी यहां पर रिस्पॉन्ड करेंगे and they will be the first ones to support the existing naval ships, naval teams. Okay, so Indian navy यहां पर बखूबी, यहां पर आप ये देख सकते हैं कि चाहे अरेबियन सी का इलाका हो या इंडियन ओशियन में, हर प्रकार से देश की सॉवरेनिटी को बचाए रखने में Indian navy as well as the Indian Coast Guard, they are playing a very very important role. Okay, अब यहां पर आप लोगों के सामने एक सवाल मैं रखना चाहता हूं कि मैंने आपको बताया कि indian navy ने यहां पर रेस्क्यू ऑपरेशन किया, आप मुझे बताइए कि क्या ऐसा ऑपरेशन इंडियन कोस्ट गार्ड भी कर सकती थी या नहीं? ओके, सो कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर बताइए और इसके साथ साथ ये भी बताइए कि इंडियन कोस्ट गार्ड का आर्मी के कंपैरिजन में, सॉरी indian navy के कंपैरिजन में क्या मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं और क्या इस सिचुएशन पर इंडियन कोस्ट गार्ड भी ऐसा ऑपरेशन करने के लिए कैपेबल है या नहीं। ओके, सो आई होप आप सभी को ये जानकारी जो है अच्छी लगी होगी। ये जो न्यूज है आर्म्ड फोर्सेस से रिलेटेड, ये आप लोगों के एग्जाम्स में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। So please do follow them and do not miss on with any of these activities. Clear? आपके लिए और ऐसी ही खबरें मैं लेकर आता रहूंगा। सो uh, आप हमारे YouTube channel Embibe Achieve Defence CDS और Embibe Achieve Defence NDA Agniveer channel को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम्स के लिए रेगुलर क्लासेस हम लोग लेकर आ रहे हैं। इसके साथ साथ आपके कोई भी अगर डाउट्स है तो please feel free to post your doubts in the comment section of these videos. Okay, so आपके लिए एक और सेशन uh, मैं यहां पर लेकर आया और ऐसे ही मजेदार सेशंस लेकर आगे आता रहूंगा। So please do subscribe to this channel and do not forget to press the bell icon. Will see you all in the next session. जय हिंद।
Keep imbibing. We believe in you.